हेलो एंड welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग BUKHATIR 50 OVERS LEAGUE की बात करेंगे, जो कि मैच होगा यहाँ पर Inter Globe Marine versus eleven S के बीच में। तो चलिए दोनों ही टीम के प्लेयर पर एक बार नजर कर लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे स्मॉल लीग में लेके जाएंगे, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे ग्रैंड लीग में पिक करेंगे, प्लस कौन सा प्लेयर हमारे लिए कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट चॉइस रहेगा, उसके बारे में बात कर लेंगे। पिच रिपोर्ट देख लेते हैं एक बार, लास्ट में हमारी फैंटासी टीम देख लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग कैसे ड्रॉप कर सकते हैं। सारी डिटेल्स इसी वीडियो में अंदर कवर करेंगे। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो बात करें इस मैच की, इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि यूट्यूब चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले आपको यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, क्योंकि ये पूरी टूर्नामेंट इसी यूट्यूब चैनल पर कवर की जाएंगी। इसके साथ साथ आपको यहाँ पर E C C international T ten के वीडियोज मिलेंगे, इसके साथ साथ यहाँ से के सी ए टी ट्वेंटी के वीडियोज मिल जाएंगे। सारे अच्छे मैचेस के वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल पर मिलने वाले हैं। तो यूट्यूब चैनल को सबसे पहले आपको सब्सक्राइब कर लेना है, साथ ही में telegram channel से जुड़ जाएगा, क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको telegram channel पर मिलने वाली है। और टेलीग्राम से जुड़ने के लिए मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऑलरेडी टेलीग्राम का लिंक अटैच किया है। इनकेस अगर लिंक वर्क नहीं करता तो टेलीग्राम में जाके आपको सर्च करना है FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आपको सर्च करना है at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। सिंपली आपको उसे ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको वहीं पर दी जाती है। बात करें इस मैच की, तो ये मैच शाम को छः बजकर तीस मिनट पर Sharjah cricket stadium United Arab Emirates में खेला जाएगा। देखो यहाँ पर पिच की बात करो तो बैटिंग फ्रेंडली पिच है, बहुत ही अच्छे खासे रन्स बनते हैं और इस टूर्नामेंट के अंदर भी ऐसे 382 तक भी रन बन चुके हैं, तो बन सकते हैं रन ढाई सौ के प्लस तो आराम से बन सकते हैं। देखो इसमें भी अगर पहली बैटिंग आईजीएम की आएगी तो स्कोर यहाँ से अच्छा बन सकता है, एस की अगर आई तो थोड़ा बहुत नॉर्मल बनेगा। तो यहाँ से हम लोग फोकस करते हुए चलेंगे टीम आईजीएम के ऊपर, क्योंकि आईजीएम के जीतने के चांसेस मैक्सिमम रहेंगे। देखो क्वालिफायर मैच है ये, और जो टीम जीतेगी वो सीधा सेमीफाइनल में जाएगी। और आईजीएम जो है one of the best team, इस टूर्नामेंट की सबसे मजबूत टीम बोलो, क्योंकि पूरे दुबई में जितने भी क्लब है उनमें से सबसे बेस्ट टीम यहाँ से आईजीएम इंटर क्लब मेरिन है, और ये टीम जीतने के मैक्सिमम चांसेस उनके ही रहेंगे। चेजिंग में अभी तक तेईस मैचेस खेले गए, जिसमें से तेरह बार पहले बैटिंग करने वाली टीम ने जीता, दस बार ऐसे चेजिंग करने वाली टीम ने जीता। लेकिन मैक्सिमम चांसेस मैंने ऑलरेडी बता दिया आपको कि जीतने में आ, कौन जीत सकता है। बात करें ऐसे टीम आईजीएम की, तो इन्होंने तीन मैच खेले, जहां से दो मैच जीते हैं, एक मैच हारी है। देखो एक मैच हारी थी, लेकिन अभी वो कम बैक कर लिया ऑलरेडी, क्योंकि बात करें ओपनिंग में तो संदीप सिंह और यहाँ पर सपन शाहनवाज खान दोनों ने ओपनिंग करवाई। देखो बात करूँ शाहनवाज खान की, तो शाहनवाज खान लास्ट मैच के अंदर चार ओवर्स की गेंदबाजी भी की, विकेट लेस रहे, लेकिन इससे पहले दो मैच के अंदर वो विकेट भी निकाले, इवन पहले मैच के अंदर फोर्टी सिक्स रन भी किए थे। इससे पहले वो थोड़े से नीचे भी खेलते थे, लास्ट मैच के अंदर ओपनिंग किया, इससे पहले काफ़ी नीचे खेलते थे। लेकिन रिसेंटली फॉर्म की बात करूँ तो इनका टी ट्वेंटी के अंदर भी काफ़ी अच्छा फॉर्म रहा है, तो ये एक बार फिर से एज ए प्लेयर तो लेके जाना ही, इवन कैप्टन वाइस कैप्टन भी कर सकते हो। संदीप सिंह के ऊपर आपको रिस्क लेना है। देखो ये इस बंदे को कोई भी पब्लिक लेके नहीं जाएंगे, दिखेंगे आपको बैटिंग सेक्शन से लेकिन ये उस लेवल का प्लेयर है जो कि कभी भी ऐसे सेंचुरी तक लगा सकता है और वैसे भी खास तौर पर ये नॉकआउट मैचेस में हमेशा खेलता है। तो इस बंदे के ऊपर रिस्क पूरा लेना है आपको और खास तौर पर मैं शायद यहाँ से इनको स्मॉल लीग में भी लेके जा सकता हूँ। शाहनवाज खान की बात करूँ तो इनको तो लेना ही है। कुंवर पाठक, देखो इनके ओवरऑल रिकॉर्ड्स कहीं पर मिले नहीं, लेकिन लास्ट मैच के अंदर दो ओवर्स की गेंदबाजी भी की, प्लस बैटिंग से भी यहाँ से तीसरे नंबर पर यानी कि वन डाउन आए थे। तो एज अ प्लेयर ऐसे कुंवर पाठक वेरी इंपॉर्टेंट रहेंगे, क्योंकि जिस तरह से इनका परफॉर्मेंस करने का मौका मिला, बाकी परफॉर्मेंस तो इतना कुछ खास नहीं है, तो ड्रॉप करने के चांसेस भी बहुत ज़्यादा रहेंगे। <laughs> तो मैं कहता हूँ इनको स्मॉल लीग में लेके नहीं जाएंगे हम लोग, ऐसे रिस्की टीम बनाते हैं या फिर ग्रैंड लीग वगैरह में लेके जाएंगे। यासिर कलीम, भाई इस बंदे के बारे में मैं पहले मैच के अंदर बताया था, पहली मैच के अंदर दस रन भी आउट हो गया था, इसके बावजूद मैंने इनको दूसरी मैच के अंदर लिया था और पिछली दोनों ही मैच के अंदर बंदे ने सेंचुरी की है। कैप्टन वाइस कैप्टनशिप के लिए बढ़िया पिक रहेगा। आ, लेकिन कब, जब यहाँ पर आईजीएम पहले बल्लेबाजी करवाती है। आईजीएम अगर टॉस जीत कर पहले बैटिंग लेती है तो हम लोग यहाँ पर कैप्टन यासिर कलीम को करके जाएंगे। अगर यहाँ पर फील्डिंग पहले करवाती है तो फिर हमारा कोई कैप्टन वाइस कैप्टन अलग रहेगा, लेकिन एज ए प्लेयर तो लेके ही रहेंगे, क्योंकि ये दिखे दिखेगा आपको विकेट कीपिंग सेक्शन से और विकेट कीपिंग करवाता भी है ये, तो अब इससे भी अच्छे खासा पॉइंट्स दे सकता है। विष्णु सुकुमारन की बात करूँ तो पिछली तीन चार टूर्नामेंट से इनका बिल्कुल भी फॉर्म नहीं, आउट ऑफ फॉर्म है, तो इनको तो अभी के लिए मैं सजेस्ट नहीं करूँगा। शिवम शर्मा लास्ट मैच में जुड़े टीम के साथ बाईस मैच में ओवरऑल पचास के करीबन एवरेज से पाँच सौ निन्यानवे रन है, लास्ट मैच के अंदर सिक्सटी थ्री रन किए थे। और एज अ प्लेयर की बात करूँ तो इनको अगर पहले बैटिंग आईजीएम करवाती है तभी ट्राई करेंगे, क्योंकि I think मुझे लगता है कि आसिफ खान एक बार वापस आएंगे, कम बैक करेंगे तो यहाँ पर शिवम शर्मा यहाँ पर बेंच पे जा सकते हैं, लेकिन फिर भी पहले बैटिंग आए अगर खेलते तो इनके ऊपर भरोसा कर सकते हो। वकास अली तो काफ़ी नीचे खेलते हैं तो इनको बहुत ज़्यादा रिस्की खेलो तभी ट्राई करिएगा। बाकी बात करें ऐसे बॉलर्स की, बॉलर्स सारे इंपॉर्टेंट है और I think मुझे लगता नहीं कि किसी भी बॉलर्स को यहाँ पर ड्रॉप करना चाहिए, जो कि यहाँ पर आसिफ मुमताज़ हो, अताउल्ला हो, यहाँ पर अहमद शफ, शफीक हो या फिर ऐसे तैमूर भट्टी, ये चारों में से किसी की बॉलर्स को शायद मैं यहाँ से ड्रॉप नहीं करूँगा, चारों ही बॉलर्स को लेके जा सकता हूँ। स्टार्टिंग ओवर्स की बात करूँ तो ऐसे तैमूर भट्टी और अताउल्ला दोनों ने स्टार्ट किया। डेथ ओवर्स में ऐसे अताउल्ला, जो कि लास्ट मैच के अंदर डेथ ओवर्स में गेंदबाजी गई ही नहीं इनकी, तो इससे पहले वाली मैच के अंदर अताउल्ला और यहाँ पर जाहिद मोहम्मद जाहिद ने किया था डेथ ओवर्स में गेंदबाजी। देखो मोहम्मद जाहिद एक बार फिर से खेलेंगे तो हम लोग वापस इनको लेके जाएंगे। यहाँ से पराग खानपुर वाला जब खेले थे ये भी यहाँ से टॉप में खेले थे और दो विकेट निकाली थी दस ओवर्स की गेंदबाजी करते हुए, तो ये भी एक इंपॉर्टेंट बनेंगे। इवन आसिफ खान तो खेलते तो सीधे कैप्टन वाइस कैप्टनशिप की चॉइस रहेंगे। बाकी बहुत सारे प्लेयर्स हैं बेंच में से और इनमें से कोई भी खेलेगा तो इनके स्टैट्स और अपडेट वगैरह आपको टेलीग्राम में प्रोवाइड की जाएंगी, तो जल्दी से जाके आपको telegram channel को ज्वाइन कर लेना है। और एक प्लेयर ऐसे तौकीर रियासत, ये खेला तो बंदा मेरा कैप्टन रहेगा और हम लोग वन साइड विनिंग भी करेंगे <laughs> अगर खेला तो। बात करें ऐसे टीम एस की तो पहली दोनों मैच के अंदर ऐसे तीन सौ के करीबन स्कोर करने के बाद लास्ट मैच अपनी हार के आ रही है।
ओपनिंग में कौन है यहाँ से? उस्मान खान और यहाँ पे फैयाज अहमद दोनों ने ओपनिंग करवाया। लास्ट मैच के अंदर उस्मान खान ने इकतीस किए, लास्ट मैच के अंदर फैयाज अहमद ने सात रन किए, लेकिन इससे पहले वाली जो मैच थी ना, वहाँ पर ये दोनों भाई साहब ने सेंचुरी लगाई थी। प्लेयर दोनों ही ज़बरदस्त थे और दोनों के ऊपर हम लोग भरोसा कर सकते हैं, लेकिन सामने आज बॉलिंग अटैक जो है यहाँ पर आईजीएम का है, इंटर ग्लोब मैरिन का बॉलिंग अटैक है, जो कि यहाँ पर काफ़ी तगड़ा बॉलिंग अटैक है और आ, हो सकता है यहाँ पर दोनों में से एक यहाँ से क्वालिफाई करवा सकता है, लेकिन अभी के लिए तो दोनों इंपॉर्टेंस है और दोनों को लेके जाएंगे। बाकी कौनैन अब्बास की बात करूँ तो ओवरऑल इनके फर्स्ट क्लास के रिकॉर्ड्स मिले कर्नाटक में, यानी कि कर्नाटक अपने जो इंडिया का कर्नाटक है ना, वहाँ पर ये खेलते थे फर्स्ट क्लास करियर, वहाँ पर खेले, रणजी ट्रॉफी वगैरह खेले, जहाँ पर ग्यारह मैच के अंदर पाँच सौ इकतालीस रन है। तो इंडियन प्लेयर है, लेकिन ये खेलते हैं अभी दुबई में आए हुए। बहुत सारे प्लेयर्स है इसमें, इस टूर्नामेंट के अंदर इसी टीम के अंदर दो तीन प्लेयर हैं। खासतौर पे ऐसे कौनैन अब्बास की बात की जाए तो सतहत्तर और अड़तीस जैसे पहले दो मैच के अंदर स्कोर करने के बाद लास्ट मैच के अंदर दस रन किया, लेकिन मैं ऐसे इंपॉर्टेंस इनको मानता हूँ। फैयाज अहमद से इंपॉर्टेंस मैं ऐसे कौनैन अब्बास को मानता हूँ, शायद इनको मैं ज़रूर अपनी टीम के अंदर लेके जाऊँगा। सहान अकरम बैटिंग बॉलिंग दोनों करवाएंगे, तो एज ए प्लेयर के साथ कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो। टॉप में बैटिंग भी करवाएंगे और इवन बॉलिंग भी हर एक मैच के अंदर पूरी करवाएंगे, तो लेके जा सकते हो। बाकी उस्मान मसूद की बात की जाए तो पहले मैच के अंदर दो विकेट निकाले, दूसरे मैच के अंदर दस रन किए और लास्ट मैच के अंदर छब्बीस रन किए। तो बैटिंग से तो ठीक ठाक परफॉर्मेंस है, लेकिन पहले मैच के अंदर दो विकेट निकाली थी, तो रिस्की रहेंगे इनको लेके जाना, क्योंकि हमारे पास ऑलरेडी बहुत सारे ऑप्शन हैं, तो बहुत ज़्यादा रिस्की खेलो तभी तो इनको ट्राई करिएगा। राहुल भाटिया उनतीस रन किए लास्ट मैच के अंदर, एक विकेट निकाली। I think ये भी शायद इंडियन प्लेयर है। ओवरऑल तेईस मैच के अंदर छब्बीस विकेट है और बैटिंग से भी ठीक ठाक करवा लेते हैं, लेकिन बैटिंग का चांसेस, हालांकि इस मैच के अंदर बैटिंग आने वाली है, ट्राई कर सकते हो एज अ प्लेयर, इनके ऊपर भरोसा कर सकते हो। राहुल खन्ना रिस्की रहेंगे, इनको लेके जाना काफ़ी रिस्की है। यहाँ पर बात करें के के जियास की, भाई अभी रिसेंटली जो कर्नाटक प्रीमियर लीग खेला गया था ना, वहाँ पर हमने मैच कवर किया था के के जियास, वहीं पर, और उन ये जो रिकॉर्ड है वही गए, यानी कि बारह मैचेस खेले थे जहाँ पर उन्होंने चौदह विकेट निकाली थी। लेफ्ट आर्म चाइनामैन गेंदबाजी ऐसे कुलदीप यादव की तरह गेंदबाजी करते हैं। इंडियन स्पिनर यहाँ पर इनको जरूर लेके जाएंगे, हर एक मैच के अंदर पूरी ओवर्स करवाएंगे। और विकेट टेकिंग कैपेसिटी तो आप जानते ही है, अगर जिन लोगों ने मेरे साथ यहाँ पर कर्नाटक प्रीमियर लीग खेला होगा ना, उन लोगों को अच्छे से मालूम होगा ये कि के के जियास कैसा प्लेयर है। बाकी हफीजुर रहमान वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। लास्ट मैच के अंदर तीन विकेट निकाला, I think इससे पहले इन्होंने हाँ बराबर लास्ट मैच के अंदर दो विकेट निकाला। ये जो रिकॉर्ड्स है ना, ये रिकॉर्ड्स यहाँ पर इससे पहले जो टी ट्वेंटी मैच वो खेले थे ना उसके हैं। लास्ट मैच के अंदर दो विकेट निकाला, इससे पहले यहाँ से छः विकेट निकाला। एज अ प्लेयर इंपॉर्टेंट रहेगा। इवन इसके ऊपर आप लोग कैप्टन वाइस कैप्टनशिप का भी रिस्क ले सकते हो, बहुत ज़्यादा रिस्की खेलो तब। बाकी रियाज खालिक को डिफरेंशियल में ट्राई करना है। लास्ट मैच के अंदर तेरह रन किए, दो विकेट निकाले, आठ ओवर्स की गेंदबाजी करते हैं। ओवरऑल रिकॉर्ड ठीक ठाक है। बाकी असदुल्ला टीम की कैप्टनशिप करवा रहे हैं तो इनको भी रिस्की तौर पर ट्राई कर सकते हो। स्टार्टिंग में ऐसे मोहम्मद हफीजुर रहमान और राहुल भाटिया स्टार्ट करेंगे। डेथ ओवर्स में ऐसे मोहम्मद हफीजुर रहमान के साथ ऐसे रियाज खालिक डेथ में आएंगे। बेंच में से अगर कोई भी प्लेयर खेलेगा तो इनके स्टैट्स और अपडेट वगैरह आपको telegram channel पर मिलेंगे, तो जल्दी से जाके आपको telegram channel को ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि फाइनल अपडेट और टीम वगैरह आपको वहीं पर मिल जाएगी। अभी के लिए देख लेते हैं हमारी फैंटासी टीम कौन सी रह सकती है, कौन से प्लेयर को लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे ड्रॉप कर सकते हैं।
तो बात करें पर विकेट कीपिंग सेक्शन की तो यासिर कलीम रहेंगे। आप लोग यहाँ पर के अब्बास को ले सकते हो और रिस्क लेना चाहो तो ऐसे एस सिंह को ले सकते हो। रिस्की प्लेयर के तौर पर ओपनिंग करवाता है, सेंचुरी तक लगा सकता है, ये बात को ध्यान में रखते हो उनके ऊपर भरोसा कर सकते हो। बैटिंग सेक्शन में ऐसे उस्मान खान रहेंगे, वकास अली और ऐसे फयाज अहमद रहेंगे। देखो आसिफ खान तो लास्ट मैच खेले नहीं थे, अगर खेलेंगे तो ऐसे वकास अली की जगह पर आसिफ खान को ले लेंगे। बाकी ऑप्शन सारे ठीक ठाक हैं। बात करें ऐसे ऑलराउंडर, यहाँ पर ये है ना तियर टॉकी रियासत, अगर खेलेगा तो सीधा कैप्टन होगा मेरी टीम का। बात करें ऐसे ऑलराउंडर सेक्शन की तो ऐसे आसिफ मुमताज़, सिहान अकरम और ऐसे शाह नवाज खान मेरी टीम के अंदर रहेंगे। और बात करें यहाँ पर बॉलिंग सेक्शन की तो असद शफीक शफीक रहेंगे यहाँ पर, मोहम्मद हफीजुर रहमान, अताउल्ला और ऐसे के जी एस मेरी टीम के अंदर रहेंगे। तो बाकी ऑप्शंस के तौर पर आप लोग ऐसे रियाज खालिद या फिर असदुल्ला को ट्राई कर सकते हो, हैरी भरवाल अगर खेले तो ट्राई कर सकते हो, मोहम्मद जाहिद खेले तो डेफिनेटली मेरी टीम के अंदर रहेंगे। यहाँ पर देखो एक और इंडियन प्लेयर है यहाँ से नमिस उल्ला, निहार उल्ला, जो कि कर्नाटक की प्ले टीम के यहाँ पर विकेट कीपर बल्लेबाज और हर एक मैच के अंदर काफ़ी अच्छा स्कोर करने वाले हैं, तो अगर खेलते तो इनके ऊपर भरोसा कर सकते हो। बाकी अभी टीम की बात करो तो इस तरह से रहेगी। कैप्टन रहेंगे हमारे यहाँ से शाह नवाज खान, वाइस कैप्टन यहाँ से सिहान अकरम रहने वाले। आप लोग सेफ जाना चाहो तो कैप्टन इनको कर सकते हो और वाइस कैप्टन यहाँ से उस्मान खान या फिर फयाज अहमद को कर सकते हो। देखो अगर पहले बैटिंग आईजीएम करवाएंगे तो मैं यहाँ से कैप्टन यासिर कलीम को भी कर सकता हूँ। बाकी अभी के लिए मेरी टीम कुछ इस तरह से रहेगी। याद रहे ये डेमो टीम है, फाइनल टीम आपको टेलीग्राम में मिलेगी। फाइनल लाइनअप के बाद तो टेलीग्राम से जुड़ना बिल्कुल मत भूलेगा। नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक अटैच किया है, इनकेस अगर लिंक वर्क नहीं करता तो टेलीग्राम में जाके आपको सर्च करना है FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आपको सर्च करना है at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। सिंपली आपको उसे ज्वाइन कर लेना है क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको वहीं पर मिल जाएगी। तो यहाँ अगर वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक और शेयर कर दो, साथ में यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा क्योंकि आगे आने वाले और अच्छे मैचेस के वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल पर मिल जाएंगे। मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में एक नए सरप्राइज वीडियो के साथ। तब तक आप पूरा वीडियो देखते रहो, अच्छा एनालिसिस करते रहो, अच्छी टीम बनाते रहो, अच्छी मीनिंग करते रहो। तब तक के लिए बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।